नमस्कार। जिंदगी में अगर आपको सफल होना है और सबके चहेते बनना है ना, तो रतन टाटा की ये छह बातें याद रखें। अगर ये छह बातें आप जीवन में याद रखेंगे ना, तो आप सफलता जीवन में अवश्य पाएंगे और सबके चहेते आप जरूर बनेंगे। रतन टाटा कहते हैं, सबसे पहले आप इनोवेशन पर जोर हो आपका। रतन टाटा पता है आपको, नए नए स्टार्टअप पर इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं। अभी तकरीबन उन्होंने 10 से 15 स्टार्टअप पर इन्वेस्टमेंट कर रखा है। उनकी यह सोच है कि आने वाले टाइम में स्टार्टअप जो नए नए स्टार्टअप लेके आ रहे हैं, जिनको नए नए इनोवेशन लेके आ रहे हैं, वो हमेशा आगे जाएंगे। आप भी अपने जीवन में कुछ ऐसा नया करता रहे, कुछ लीक से हटकर करें, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। जो सब बिजनेस कर रहे हैं वो भी आप ही करेंगे तो क्या होगा, आप भी उनके बराबर रह जाएंगे, आप उनसे आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आप उनसे तभी आगे बढ़ पाएंगे ना जब आप कुछ नया करेंगे। आप अपने बिजनेस में कुछ नया करेंगे तब आगे बढ़ पाएंगे। आप अपनी नौकरी में कुछ नया करेंगे तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। इसलिए हमेशा किसी भी फील्ड में हो, आप चाहे नौकरी में हो, आप चाहे बिजनेस में हो, आप चाहे किसी प्रोफेशन में हो, किसी में भी हो, अगर आपने वहां कुछ इनोवेशन नहीं किया ना तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, आप वहीं रह जाओगे। तो रतन टाटा का कहना है कि अगर आपको आगे बढ़ना है तो इनोवेशन पर जोर दो, कुछ ऐसा नया करो जो आज दिन तक किसी ने नहीं किया है। और आपको पता है जिस जिसने अभी नया किया है ना, वो आगे बढ़ा है। सेकंड, वैल्यू पर फोकस। रतन टाटा ने हमेशा वैल्यू पर फोकस किया है। आपको पता है टाटा ब्रांड पूरे इंडिया में यानी पूरे वर्ल्ड में ट्रस्टेड ब्रांड है। इंडिया का ऐसा कोई ब्रांड नहीं है जो टाटा को टक्कर दे सके वैल्यू में। टाटा ने हमेशा बिजनेस को महत्व नहीं दिया, टाटा ने अपनी वैल्यू को महत्व दिया है। और जब इंसान अपनी वैल्यू को महत्व देता है ना, तो बिजनेस या कोई सा भी व्यवसाय या किसी भी नौकरी में ऑटोमेटिक आप आगे बढ़ते जाते हैं। इसलिए अपनी वैल्यू बढ़ाएं, लोगों का विश्वास जीतें, कॉन्फिडेंस जीतें कि कैसे लोग आपके ऊपर विश्वास करें। थर्ड, प्रमोटर्स का एटीट्यूड हो पॉजिटिव। अगर आप किसी बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हो और वो बिजनेसमैन आपके पास आता है तो उसका जो एटीट्यूड होना उस बिजनेस के प्रति पॉजिटिव होना चाहिए, वो उस बिजनेस के प्रति डेडिकेट होना चाहिए उसको लगना चाहिए कि मैं बिजनेस को टॉप पर पहुंचाऊंगा। अगर ऐसा एटीट्यूड उसके अंदर होना तो आपको इन्वेस्टमेंट जरूर करना चाहिए। फोर्थ, कोई राइट टाइम नहीं। रतन टाटा कहने, कहते हैं कि कोई भी बिजनेस, कोई भी कार्य करने के लिए कोई भी राइट टाइम नहीं होता है। जिस वक्त आप सोच लेते हो ना कि ये राइट टाइम है मुझे कुछ करने के लिए, तो वही राइट टाइम आपके लिए होता है। अच्छा समय इंसान के जिंदगी में कभी नहीं आता है। अच्छा समय इंसान खुद बनाता है। इसलिए कोई भी अच्छा कार्य करने के लिए राइट टाइम की तलाश नहीं करें। जिस दिन आप कोई अच्छा कार्य करोगे वही दिन आपके लिए राइट टाइम हो जाएगा। आप हमेशा ये सोचे कि हर वक्त मेरे लिए राइट टाइम है, कोई भी बुरा टाइम मेरे लिए नहीं है। आप जब मेहनत करना शुरू करोगे ना तो हर वक्त आपके लिए अच्छा होगा, कोई भी वक्त आपके लिए बुरा नहीं हो सकता है। फाइव, काम को दे महत्व। रतन टाटा ने अपनी लाइफ में हमेशा काम को महत्व दिया है और वो हमेशा हर वक्त जब भी कभी वो इंटरव्यू देते हैं ना तो यही कहते हैं कि इंसान को अपने काम को महत्व देना चाहिए। कुछ लोग क्या होते हैं, काम के साथ साथ उनका अगर कोई काम अच्छा जम जाता है ना तो काम के साथ साथ राजनीति भी करने लग जाते हैं। रतन टाटा कहते हैं कि अगर आपको, आप अपने काम से प्यार करते हैं ना तो अपने काम को महत्व दें, सबसे टॉप पर अपने उस काम को रखें, बाकी चीजों को साइड में रख दें। आपने देखा है रतन टाटा को कभी राजनीति करते हुए देखा है? नो, नेवर। उन्होंने हमेशा अपने काम से प्यार किया है और अपने काम में रात दिन जुटे रहे और आज उसी की बदौलत आज वो टॉप पर है। इसीलिए जब भी आपको कुछ करना हो तो अपने काम से प्यार करें, अपने काम के प्रति डेडिकेट रहें और अपने काम को इतना महत्व दें कि दूसरी सारी चीजें उसके लिए गौण हो जाए और टॉप पर हो आपका काम। सिक्स, दूसरों को दे सम्मान। टाटा ने अपने जीवन में हमेशा दूसरों को सम्मान दिया है, चाहे छोटा से छोटा भी कर्मचारी होना उसको भी सम्मान दिया है। पता है टाटा के जो जितने भी वर्कर हैं, जितने भी कर्मचारी हैं, वो हमेशा टाटा ग्रुप में नौकरी करने के लिए सम्मान क्यों समझते हैं, अपने आप को गर्व की बात क्यों समझते हैं? क्योंकि टाटा अपने कर्मचारियों को एक परिवार की तरह समझता है। हर कर्मचारी के लिए टाटा ग्रुप अपना कुछ भी दांव पर लगा देता है। इसीलिए हर कर्मचारी टाटा ग्रुप के लिए जी जान से कार्य करता है, क्योंकि टाटा ग्रुप अपने कर्मचारियों को सम्मान करना जानता है। इसलिए टाटा हमेशा कहते हैं कि दूसरों को सम्मान हमेशा दें। अगर आप दूसरों को सम्मान देंगे ना तो आपको वापस वही सम्मान लौट के आएगा।
और अगर आप दूसरों को सम्मान नहीं देंगे ना, तो आपके पास वही सम्मान कभी लौट के नहीं आएगा। सम्मान एक ऐसी चीज है कि अगर आप दूसरों को जितना दोगे ना, उतना आपको मिलेगा। तो रतन टाटा की ये छह बातें जीवन में अवश्य याद रखें, आप जरूर सफल होंगे और दूसरों के चहेते भी बनेंगे। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो आपको पसंद आए, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।